अग्निपथ योजना को लेकर कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला है। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने इसे रद्द करने की मांग करते हुए राष्ट्रपति को चिट्ठी लिखी है।
कांग्रेस ने आज केंद्र की अग्निवीर योजना पर केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा, सचिन पायलट और दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने आज दिल्ली में कांग्रेस मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस दौरान बड़े आरोप लगाए। सेना की अग्निपथ योजना को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस ने मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि केंद्र सरकार ने पैसा बचाने के लिए भर्ती प्रक्रिया से खिलवाड़ किया है। दिल्ली कांग्रेस मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी समेत पूरी पार्टी बीते एक साल से अग्निपथ योजना के खिलाफ आवाज उठाती आई है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा में भी राहुल गांधी ने युवाओं के हक के लिए आवाज उठाई है। देश में आज जवान और किसान दोनों परेशान हैं।
जवान और किसान दोनों के साथ जो शोषण दोनों का हो रहा है, इन्हीं किसानों के परिवारों के बच्चे हमारी फौज में जवान बनते हैं और दोनों की जो स्थिति है आपको जंतर मंतर पे भी दिख रही है, सड़कों पर दिख रही है, दिल्ली की सीमाओं पर दिख रही है। इसी कड़ी में युवा न्याय के लिए जो कदम राहुल जी ने उठाया, खड़गे साहब ने उठाया, वो अभी हमने आपके साथ साझा किया।
प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार ने पैसा बचाने के लिए भर्ती प्रक्रिया के साथ खिलवाड़ किया है। अग्निवीर योजना देश के युवाओं के साथ एक धोखा है। सचिन पायलट ने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार जी ट्वेंटी आयोजन, प्रधानमंत्री के हवाई जहाज, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट और अपने प्रचार पर करोड़ों रुपए खर्च कर सकती है, तो केवल पैसा बचाने के लिए सेना की भर्ती प्रक्रिया के साथ खिलवाड़ करना देश की सुरक्षा के लिए चुनौती बन सकता है।
तो मैं मानता हूं कि हम लोग सिर्फ पैसा बचाने के लिए अपनी भर्ती की पूरी प्रक्रिया से खिलवाड़ करें, ये भविष्य के लिए, हमारी आंतरिक सुरक्षा के लिए, हमारे भारत की इंटेग्रिटी सिक्योरिटी के लिए कहीं ना कहीं चैलेंज बन सकता है। तो हम तो आग्रह करेंगे कि उन लोगों को नौकरी दी जाए जिन्होंने सारी परीक्षाएं पास करी थी, लेकिन अग्निवीर के माध्यम से, अग्निपथ योजना के माध्यम से जो बहुत बड़ा खिलवाड़ हो रहा है, देखिए भारत की जो सेना है उसके शौर्य को, उसके पराक्रम को, उसकी मेहनत और जाबाजी जो हमारे सैनिकों के पास है, उसका कोई सानी नहीं है। We are one of the finest fighting forces in the world.
वहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि आखिर किसकी मांग पर यह अग्निपथ योजना लाई गई। देश को हमेशा सेना पर गर्व रहा है। सेना किसी भी राजनीतिक दल के ऊपर है, उसने हमेशा तिरंगा का मान बढ़ाया है। अग्निपथ की मांग किसी भी राजनीतिक दल ने नहीं की, फिर किसके कहने पर ये योजना लाई गई? इसका दुष्परिणाम दिखने लगा है। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है।
अग्निपथ योजना को लेकर हम सरकार से सबसे पहले मैं सवाल पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से कि ये योजना लाई जाए, ये किसकी मांग थी, आखिर किसकी मांग पे अग्निपथ योजना आई? ये निश्चित तौर से देश की फौज की मांग नहीं हो सकती, क्योंकि ये देश की फौज देश का एकमात्र ऐसा संस्थान जिस पे हर देशवासी को गर्व है। देश के गौरवमय इतिहास में पार्टियां सरकारों में अंदर बाहर होती हैं, सत्ता में कोई रहता है कोई नहीं रहता, लेकिन देश की फौज एक ऐसी हमारी जिसने हमेशा देश के तिरंगा को ऊपर रखने का काम किया। चाहे वो उन्नीस सौ इकहत्तर की पाकिस्तान के साथ युद्ध हो, इंदिरा जी प्रधानमंत्री थी, लेकिन हमारी देश की फौज, भारतवर्ष की जीत हुई, पाकिस्तान के दो टुकड़े हुए।
प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस नेताओं ने कहा कि जहां इस स्कीम को लाए जाने से पहले हर साल साठ से पैंसठ हजार भर्तियां होती थी, वो पिछले साल चालीस से पैंतालीस हजार भर्ती हुई है। कांग्रेस की मांग है कि अग्निपथ योजना वापस ली जाए और पक्की भर्ती फिर से शुरू की जाए। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि अग्निपथ योजना आने से ठीक पहले इस दौरान भर्ती की सभी औपचारिकताएं पूरे कर चुके करीब दो लाख युवाओं को अपॉइंटमेंट लेटर नहीं दिए गए। इन युवाओं की तुरंत भर्ती सुनिश्चित की जानी चाहिए। राहुल गांधी ने भी कहा है कि देशभक्ति और बहादुरी से सराबोर सैन्य अभ्यर्थियों के लिए न्याय की लड़ाई में हम उनके साथ हैं। वहीं अग्निपथ योजना को वापस लेने की मांग करते हुए कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को चिट्ठी लिखी है। कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा है कि अगर हमारी सरकार बनी तो हम अग्निपथ योजना को वापस लेकर पक्की भर्ती फिर से शुरू करेंगे। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, total news, Delhi.
Gyanvapi के ब्यासजी तहखाने में पूजा अर्चना शुरू किए जाने के खिलाफ मुस्लिम पक्ष को इलाहाबाद हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। पूरी खबर रिपोर्ट के जरिए। ज्ञानवापी के ब्यासजी तहखाने में पूजा अर्चना शुरू किए जाने के खिलाफ मुस्लिम पक्ष यानी अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी को इलाहाबाद हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज कर दी। मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज होने से ब्यासजी तहखाने में पूजा अर्चना जारी रहेगी। दरअसल मुस्लिम पक्ष ने तहखाने में काशी विश्वनाथ मंदिर ट्रस्ट को पूजा का अधिकार दिए जाने को चुनौती दी थी। हाईकोर्ट द्वारा मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज होने के बाद ब्यासजी तहखाने में पूजा अर्चना जारी रहेगी। हाईकोर्ट ने वाराणसी जिला जज के इकतीस जनवरी के पूजा शुरू कराए जाने के आदेश को सही करार दिया। जस्टिस रोहित रंजन अग्रवाल की सिंगल बेंच ने फैसला सुनाया। मुस्लिम पक्ष यानी अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी ने जिला जज वाराणसी के पूजा शुरू कराए जाने के आदेश को हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। कोर्ट ने पंद्रह फरवरी को दोनों पक्षों की लंबी बहस के बाद फैसला सुरक्षित रखा था।
पहले ही हो गया था, आज इसमें डिलीवरी ऑफ जजमेंट के लिए था। रोहित रंजन अग्रवाल साहब ने ऑपरेटिव पोर्शन ऑर्डर का पढ़ा है, जिसमें उन्होंने मुस्लिम साइड की तथ्यों को, जो कि उन्होंने अपने फर्स्ट अपील फ्रॉम ऑर्डर और दो सौ सत्ताईस की एप्लीकेशन में जो भी उन्होंने लिया था और जो आदेश डिस्ट्रिक्ट जज के आदेश के खिलाफ उन्होंने जो दाखिल की, उसको बलहीन पाते हुए उसको खारिज कर दिया है और ये कहा है कि जो ऑर्डर था डिस्ट्रिक्ट जज का वो सही था, वहाँ जो पूजा हो रही है एज it is होती रहेगी।
मामले में हिंदू पक्ष की ओर से सुप्रीम कोर्ट के senior advocate C S Vaidyanathan व विष्णु शंकर जैन ने बहस की थी, जबकि मुस्लिम पक्ष की ओर से सीनियर एडवोकेट सैयद फरमान अहमद नकवी और उत्तर प्रदेश सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के अधिवक्ता पुनीत गुप्ता ने पक्ष रखा था। काशी विश्वनाथ ट्रस्ट की ओर से अधिवक्ता विनीत संकल्प ने दलीलें पेश की। मुस्लिम पक्ष अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी ने ब्यासजी तहखाने में पूजा अर्चना की इजाजत दिए जाने के जिला जज वाराणसी के फैसले को चुनौती दी थी। बता दें कि जिला जज वाराणसी ने इकतीस जनवरी को तहखाने में पूजा कराए जाने का आदेश दिया था। जिला जज के आदेश पर उसी दिन देर रात तहखाने को खोलकर पूजा अर्चना शुरू कर दी गई थी, जिसके चलते जिला कोर्ट के आदेश के तहत ब्यासजी तहखाने में पूजा अर्चना हो रही है। हाईकोर्ट के फैसले में यह तय हो गया कि ब्यासजी के तहखाने में पूजा अर्चना जारी रहेगी। प्रयागराज से आरिफ राजू, total news.